ही गाई आज हम बात करने माले हैं all new Hyundai Crata के बारे में मैं थीन साल से Crata ओन कर रहो तो तो मैंना जादे क्या क्या चीज़े इसमें एड़ान खरी गई है क्या के नहीं करें इस तरह की कि आपको पूरी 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 नई पर देखने को मिलेंगे इस तरह के से देखो सामने के पूरी लूग अगर मैं देखा हूं तो इस तरह के का यहां पे चेंज़ेस की बात करो ना तो आपको 360 पार किंग nee की मीरा मिल जाता है अपको यह वालो जो है न यह आपको सिक्वेंचल इंडिकेटर्स दिए गये हैं यहां पर पहले ड्रायो भी मेलडी देदिनी जाते हैं यहां परर अगर यहां पर लोगो वह भी चेंज हो गया है पहले आपफो 3D लोगो आता था प्रूडी लोगों कर दिया गया है और इतने बड़े-बड़े आपको यहां पे ग्रिल्स मिल जाते हैं जिसमें पूरा हाथ घुज जाते हैं किती जादा स्पेसिंग मिल जाती हैं यहां पर यह वाला जो चीज़ है वह आपका रिडार है इसमें आपको एडायस भी मिलता है पहले थोड़े अलग टैप क्याते थे मैं परसनली बताओ मेरे को वह जादा बेटर लगते थे यह वाला मेरे को तो कुछ पसंद नहीं आया है यह थोड़ा सा उल्टा काम करा है युंडाई वालों ने बिगाड़ दिया है वील्स को पहले कंपरेशन वाकि आल्फोर डिस् बागी साइट से कुछ नहीं है पूरा पूरा चेंज कर दिया गया है पहले के मुकाबले सबकुछ आपको चेंज मिलता है यहाँ पूरा कनेक्टिंग आपको यहाँ पे लाइड मिल आती है जो कि मेरे उपीनेंट में ब्लैक किलर में बहुत ज्यादा बढ़ी अलगती है औ बताओ तो ब्लैक अगर नहीं लेना है तो डारकर शेड्स में कोई कलर आप लेना कर ट्राय करना क्योंकि उसमें जादा बेटर लग रही है यहाँ पे एसेक्स की ब्रेंडिंग है यह टॉप मोडल है आपको बता दू पीछे चार पार्किंग सेंसर आपको दीगाए है और है किक नई चीज़ इहां पर गया बीच में उपर में आपको रिवर्स में मिलता है यह पे आपको इंडिकेटर और यह बाकी आपको तो मिलते ही मिलते हैं इस तके की पूर रrear डीजाइन है वाइप डी फॉग naughty掉 ओ में पीच में वापाशिपन अगर्ट उसज आपको फिछे मिलता ही मिलता है यहां पर आपको ब्लाइंडस पूर मोटे यह आने वाले बाएंडस्पॉर्ड मोटेर से उससे आ इसके हम फैना pieces तो धाल अंडर और आपको मिलेगा बस हाँ कलर जो है ना वो चेंज कर दिया है पहले ब्लैक में आता था पर अब भाई देखो थोड़ा सा ना बेज ट्रेटमेंट और यहां पर सिल्वर ट्रेटमेंट आपको मिलते हैं बहुत बहुत जादा बड़ी अलगता है यहां बहुत की ब्रैंडिंग है बहुत की स्पीकर से बहुत बड़ी आए मजा आ जाता है यहां पर सारे विंडोस के कंट्रोल से यह तो कुछ नहीं बात नहीं सब कुछ सिमिलर है इसमें नहीं घुशता यहां पर इलेक्ट्रोनिक एजश्मेंट आपको सीज मिल आते हैं यहां ठीक है इस तरीके से उस आरे लगते हैं इंटिरियर मजएदार मतलब बहुत अच्छा अप्ग्रेड मिला है आपको अंदर पूरी की पूरी चेंज कर दी गई सबसे पहले देखो आपको यहां पर थोड़ी सिल्वर फिनिशिंग में आपको स्टेरिंग कर दी गई है पहले ब्लैक फिनिशिंग में भाई मस्त डिस्प्ले यह भी अगर हम बताऊंगा आपको इसके बारे में भी ठीक है यहां पर सारे आपको क्रूस कंट्रोल और एडाइस के फंक्शन की फीचर मिलाते हैं इधर बात करूं यहां पर आटो स्टार्ट सब पार्किंग हैं सो ऑन अफ करने का यहां पर ट्रेक अपने तरीके से यूज़ कर सकते हैं इसके बात करें तो देखो बहुत बहुत जादा बड़ी आए यह जो आपकी सेल टॉस वगएरा में आती थी या फिर आपकी अलकसार वगएरा में जो वह आती थी ना डिस्प्ले वही वाली डिस्प्ले है और एक चीज़ा मैं आपको टीपीमस वाला फीचर हो गए यह अपना एड़ास का फीचर हो गए बहुत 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 बढ़िया डिस्प्ले है ज्यादा गुशने की ज़रूरत नहीं है इसमें बता देता हूँ आपको टैको मिटर मिलता है बाकी तो सब चीज़ें आपको यहां पर दिखी रही होगी यहां पर आटामेटिक वाइबर्स नहीं मिलते हैं आपको दिया जाता है यहां पर बहुत जदा बढ़िया करी है मैं बता हो आपको वीडियो में अच्छा लग रहा होगा नहीं लग रहा हो पृट ना में को पता नहीं पर यह ना बहुत जादा बड़ी अलगती है यहां पर पूरी फ्लैट डिस्प आपको यहां पर डैश्बूर्ट में लाता है और डिजाइन देखो भाई डैश्बूर्ट को बहुत जादा बढ़िया कर दी गई है मतलब एक नजर में आपको प्यार हो जाएगा इस वाले डैश्बूर्ट से ऐसी डाइप की लुक्स है ठीक है इधर आपको देखो इस तरी के पूरी प्यानो ब्लैक में फिरिशिंग मिलाती है एसी वैंस के साथ कनेक्टेड है वह वाला यहां पर छोड़ा मोड़ा स्पेस है वहां पर रख भी सकते हैं फोन वगएरा थोड़ी सी रबराई ट्रीटमेंट है तो अच्छे से आपका फोन वगएरा फिट हो जाता है देखो मेरा फोन आराम से यहां पर फिट हो जा रहा है यहां पर जो एक अच्छी चीज़ बताओ ना इंटीर में तो यह भाई इसके यहां पर एसी के कंट्रोल वगएरा और मीडिया के सारे बटन वगएरा यहीं पर मिलते हैं डेडिकेटड बटन दिये गया है जो कि बहुत अच्छी चीज है भाई मेरे को बिल्कुल पसंद नहीं आपको सब चीज के लिए बटन दिया गया ना बहुत बहुत जादा एप् सबकुछ यहां पर आपको मिल रहा है यहां पर आपको देखो फ्रंट वेंटिलिटेट शीड मिल दाते हैं यहां पर आप कैमरा भी चालू करके देश सकते हैं और बहुत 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 बढ़िया यार मतलब क्वालिटी वगरा की बात करूँ ना सब कुछ टॉप नौच ह कोई इसमें दिक्कत वाली बात नहीं है ठीक है और आपको हां यहाँ पर आपको चाबी वगरा रखने के लिए च्छोटा सा सा स्पेस मिलता है यहां पे आप दो का फोल्डर पहले की जैसा ही है पूरा पैनल कोई जारे डिफरेंस नहीं है बस यहां पे आपको ग्लॉस ब्लेक कर दिया गया है जो पहले आता था मैट में यहापको पूरा लैदर फिनिशिंग में आपको आम्रेश मिलता है जिसके अंदर बात करें तो स्पेस मिल आता है मतलब अच्याज़ ऐसकतीğimiz गाफे से चीजous के लिए और इधर बात करें तो आपको कूल गलवर्स मिलता है लाइट पान यह जाए घंटिक सा पैनरॉमिक संरूफ मिलता है यहां पर आपको लाइट वगरा मिल जाते जो कि एलेडी में है जो कि मैं मैं अप्रिशेट करूँ एलेडी लाइट और देखो भाई पैनरॉमिक संरूफ पहुत बढ़िया पहले के जैसे सिटिंग बात करें थोड़ा सा बदलाव करा गया जैसे कि मैं रहटा हो नरो तो मैं बता सकता हूँ आपको मैं बैट नहीं मिरेको थोड़ा सेसे को दिए पहले के कंपरिजन में तो सीटिंग कोलीटी थोड़ी इंप्रोडी बगारा देखके जो फील आएगी ना प्रीमियम नेस की और एकदम लगेगा कि भाई कहां से कहां अक्रेटा ने अपने आपको इवाल्फ कर लिया है वह वाली मज़ा आएगी चीजे अब मैं यह वाले सीट को अपने कोई ज्यादा चीज नहीं करा गया सिमिलर सा स्पेस है पीछे भी इग्डम माइनूट सा चेंज है अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ यहां पर पूरा रियल का मतलब डूर पैनल्स तो कोई ड़ार डिफरेंस नहीं है बस हापको रियर में यहां पर यह देखो यह दो टाइप सी के चार्जिंग पूर्ट और एसी वगरेंस तो पहले भी मिलते थे सिटिंग वगरा सब कुछ सेम है यहां पर आपको सेंटर में आम्रेश वगरा मिल जाता है यह देखो रियर बैट के नहीं बता रहा हूं क्योंकि कोई मतलब नहीं यह बैट के बस हाँ यह यह आपका पॉल्स्री ना लैदर की पॉल्स्री दी गई है जो की बहुत बढ़ी है आशोफिक चाइल मॉट्स वगरा सब कुछ मिलता है यहां पर हैड्रस कुछ निकुछ निवाला पहले भी दिया जाता था वह अब भी मिलता है बस यहां पर सिल्वर कर दिया गया पहले इंटीरियर से बस आप बूट दिखा जेता है इस वाली क्रेटा में यह देखो इतना है फाई 433 लीटर का बूट स्पेड जो की पहले भी आया करदा तक रेटा में अभी भी सेम है कोई जाला डिफरेंस निया और यहां पे आपको लाइट बगरा भी मिलता ही मिलता है पार कर दिया गया है मतलब लेंट में थोड़ी सी इंक्रीज हुई है क्योंकि ना यह वाला जो पार्ट आप देख रहे है ना यह थोड़ा सा ना से स्लोपिंग टैप का लंबा कर दिया किया है पहली वेली क्रेटा में ऐसे फ्लश करके हुआ करता था पूरा ऐसे जाता था था क चलो अब मल्टिपल ओपीनियंस हो सकते हैं इस वाली क्रेटा को कि आपको अच्छी लग रही बेकार लगरी पर मैं बताऊ ना तो ब्लैक कलर में बहुत अच्छी लग रही गारी आप शुरू मांकर ज़रूर देखें ठीक है अच्छी लग रही कोई ज्यादा बेकार नही आपको प्राइजिंग की क्या क्या मिल रही आपको यहां पर सारे वेरियंस की तो यह था चोटा सा मेरा वीडियो कमेंट करके बताना कि आपको यह वाली क्रेटा पसंद आती थी पहले वाली कि अभी वाली क्रेटा पसंद आ रही है अगर वीडियो अच्छो लगा तो वीरो में टेराकते छो बिलते हम एले वीटीप टर टेकले बावाई एक्षिर्ण